हेलो फैंट्स वेलकम टूए 24 नॉलेज ए ओफिशल यूटूब चैनल आज हम आपके सामने आए हैं एक न्यू जॉब डिटेल लेकर कि रादस्थान पुलिस ने निकाली है कॉंस्टेबल भरती 2018 के लिए संसोदित विग्यपती जिसके लिए आप कर सकते हैं अपलाई ओनलाइन 25 नॉलेज पांथ 2018 से और आप इसको कर पाएंगे 14 छे 2018 तक तो वेकेंसिस जो है आपकी 13,142 पोस्ट के भरती निकाली गई है तो जानते हैं क्या है इस नोटिफिकेशन में क्या है इसकी फुल डिटेल तो आए शुरू करते हैं तो रास्थान पुलिस की जो कॉंस्टेबल भरती थी वर्ष टूट अरोल 18 के लिए उसकी संसोदिफ विग्यपती है ये जो की आज ही 25 मई 2018 को जारी की गई है इसमें जो आपके पद है वो 13,142 पदों पर जो है भरती आपकी होने वाली है इसके लिए आपको जो है SSO ID के म अध्यम से अब आपको ये आविदन करना होगा यदि आपने पुराना आविदन कर रहा है ओनलाइन तो आप उसको क्या है जब आप उसको फॉर्म को भरेंगे तो आपको पुरानी आविदन ID जो है वो डालनी होगी जिसके साथ आपको जो है नई application ID जारी कर दी जाएगी और आपको दोबारा से जो है परिक्षा सुल्क का भुकतान जो है नहीं करना होगा और यदि आपने ओफलाइन करा है फॉर्म भरा है ओफलाइन पेमेंट किया था तो आप जो है कमरा नंबर 237 से जो है इसको प्राप्ट कर सकते है पुलिस मुक्याले में तो फ्रेंस जो इ पिछड़ा वर्ग के यदि आप धाई लाक रुपे से अगर आपकी इंकम कम है तो भी आपकी फीज जो है साड़े तीन सो रुपे लगने वाली है यदि आप राजस्तान राज्य के बाहर के निवासी है तो आपको जो है चार सो रुपे पेमेंट इसमें करना होगा क्योंक आपको जो इमेल आईडी डालेंगे और मॉबाइल नंबर है उस पर आपको जो सूचना वो दे दी जाएगी तो फ्रेंड यहाँ पर लिष्ट दे रखी है भरती है तो रिक्त पदो की तो आपको जो भी आप जहां से भरना चाह रहे हैं आप इस फॉर्म को तो आप देख स संचार ऑपरेटर के लिए है जो आपका 12th पास साइन सब्जेक्ट में आपके पास होना अनिवार रहे है तो आपके पास LMB या HMB जो है ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना चाहिए जो की एक वर्स पूरुका होना चाहिए आयू सीमा की भी बात कर लेते हैं तो आय बात की गई है ऐसे ही है आप बात की गई है है सारे लिक मापडंड की कि आपकी उचाई सीना और वजन जो है महिलाओं के लिए होता है या आपका क्तना होना चाहिए आपकी जो medical condition है वह आपकी क्या होनी चाहिए सब चीज़ों के बारे में यहां detail पूरुक बताया गया आपकी वो 15 जो है constable के लिए ही लागू होती है skill test जो है driver गुरसवार के लिए लागू रहेगा home guard जो है उनको आवट जो अंक है वो 10 रहेंगे constable के लिए driver के लिए इसमें कोई भी अंक आपको नहीं मिलेंगे कि आपके क्या क्या pattern से किसके subject से आपके जो है questions आएंगे जो कि आपके 120 आएंगे इसमें आपको minimum passing marks भी यहां बताए गए हैं कि जंदल के लिए आपके कितने marks चाहिए SCS टिक लिए कितने marks चाहिए तो यहां आप इसको full detail में पढ़ सकते हैं इसकी जो पूरी list है वो आपको हमारे description मिल जाएगी वहाँ पर जाकर आप इसको check कर सकते हैं तो friends यह थी जादस्थान पुलिस की संसोधिक विग्यप्ती से related कुछ जानकारी जो मैंने आपका share की यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो like कीजिए, subscribe कीजिए, share कीजिए और हमारे ऐसे ही और वीडियों आप देख सकते हैं www.youtube.com slash 24 knowledge पे और हमारा टेलेगराम गुरूप है उसको join करना बिलकुल न भूलेगा and the last thanks for watching